दोस्तों, ये एक श्रृंखला है किस्से कवियों के, जिसको मैंने हिंदवी के लिए, हिंदी के महत्वपूर्ण जो कवि हैं उनकी ज़िंदगी से संदर्भित किस्से लिखे थे और अभी भी कुछ लिखने हैं। एट्टी फोर, चौरासी या पचासी किस्से मैं लिख चुका हूँ। मुझे एक शतक पूरा करना है, तो वो समय आने पर, अनुकूल परिस्थिति आने पर उसको मैं पूरा करूँगा। लेकिन अभी जो किस्से जितने अभी तक लिखे हैं उनमें से कुछ किस्से मैं आपके आपके समक्ष इनका आ, इनको सुना रहा हूँ और उसके लिए जो लिखित पाठ है उसका सहारा लेते हुए बातचीत के शिल्प में आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो सबसे पहले जो किस्सा है वो हिंदी के महत्वपूर्ण कवि विष्णु खरे का है। और विष्णु खरे जब मैं 2015 में मध्य प्रदेश में जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है, सागर विश्वविद्यालय, उसमें जब मैं शिक्षक था, उस दौरान वो सागर आए थे किसी निजी यात्रा पर और सागर विश्वविद्यालय के गेस्ट हाउस में अतिथि गृह में ठहरे हुए थे। तो मेरे पास उनका फ़ोन आया कि मैं सागर आया हुआ हूँ और यहाँ अतिथि गृह में ठहरा हूँ, तो क्या तुम मिल सकते हो? तो मैं उनसे मिलने गया और मैंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण कवि आलोचक सागर विश्वविद्यालय आए हैं, ऐसा वहाँ पर जो साहित्यिक समाज था, साहित्य प्रेमी लोग थे, उनको बताया। तो फिर हम लोगों ने मिल करके, शिक्षकों और विद्यार्थियों ने मिल करके उनका एकल कविता पाठ कराया, एकल व्याख्यान कराया, जो कि एक बहुत सुनहरा अवसर था हम लोगों के लिए और बहुत कामयाब रहा वो उनका कविता पाठ भी और व्याख्यान भी। जैसा कि आप जानते हैं कि वो एक बहुत तेजस्वी कवि थे और निरर्थकता को, प्रतिगामी व्यवहार को बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। तो अतिथि गृह में कुछ दिन रहे वो, दो तीन दिन, तो उनके कविता पाठ और व्याख्यान से प्रभावित जो विद्यार्थी थे, शिक्षक थे, वो उस कक्ष में उनसे मिलने आते थे। तो एक दिन मैं अतिथि गृह में उनके साथ बैठा था, तो वहाँ पर एक शोध छात्र अचानक विष्णु खरे से मिलने आए। तो आए तो वहाँ पर कुछ चाय और जलपान वगैरह हुआ और उसके बाद विष्णु खरे ने उनसे पूछा, कैसे आना हुआ?
और क्या कुछ कहना या जानना चाहते हैं। लेकिन वो जो विद्यार्थी था वो विष्णु जी की प्रतिभा से प्रभावित था, लेकिन वो उसने कुछ कहा नहीं, वो कोई सवाल नहीं किया उसने। और जब विष्णु जी ने इसरार किया कि मिलने का क्या प्रयोजन है, आप मुझसे मिलने क्यों आए, तो उसने कहा कि मैं बस आपके दर्शन करने चला आया। तो मैंने देखा कि विष्णु खरे असहज हो गए। और मैंने सुना है कि एक बार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी के एक और बड़े आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल के घर चले गए थे। तो शुक्ल जी ने पूछा कि कैसे आए, तो द्विवेदी जी ने कहा कि इधर से निकल रहा था तो मैंने सोचा दर्शन करता चलूं। तो एक विनोद प्रियता थी उनमें, सेंस ऑफ ह्यूमर था रामचंद्र शुक्ल में, जो उनके निबंधों में भी बीच बीच में झलकता है। तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि दर्शन का जवाब दिया। जब उन्होंने कहा दर्शन करने चला आया, तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा था कि दर्शन तो हो गए, नहीं दर्शन होने में तो एक मिनट आधा मिनट लगता है, हो गए दर्शन। तो एक उन्होंने विनोद किया रामचंद्र शुक्ल ने कि दर्शन वो तो हो गए, लेकिन ये जो उस विद्यार्थी ने कहा कि आपके दर्शन करने चला आया, तो विष्णु खरे असहज हुए, लेकिन बोले नहीं कुछ। जब वो विद्यार्थी चले गए तो विष्णु जी ने मुझसे पूछा कि इनके आने का क्या प्रयोजन था। तो जो मैं समझ पा रहा था तो उसी के मुताबिक मैंने जवाब दिया कि कोई काम नहीं था, आपके प्रति सहज श्रद्धावश वो चले आए थे, आपसे मिलने आए थे। तो विष्णु खरे ने थोड़ी सी नाखुशी और आश्चर्य जताते हुए कहा कि हम आदमी हैं कि तीर्थ हैं। तो ये एक प्रसंग है जो विष्णु खरे के जीवन और उनके स्वभाव का एक प्रतिनिधि, प्रतिनिधि नज़ीर है, उसकी प्रतिनिधि उदाहरण है।